यूपी के जौनपूर जिले से एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है यहाँ नई नवेली दुलहन की कार जैसे ही ससुराल की देहलीज पर पहुँची और महिलाओं ने मंगलगान शुरू किया तो दुलहन ने कार से नीचे उतरते ही दूले को थपड़ जड़ दिया और दुलहन का लिवास उतार कर सादे कपड़ों में अपने माईके चली गई यह घटना जौनपूर के खुटहन थाना शेत्र के लवायन गाउ की है रविवार को शादी हुई रस्म अदाईगी फेरे हुए जनम जनम का साथ निवाने की कस्मे खाई गई लेकिन माईके से ससुराल पहुँचते ही दुलहन ने शादी तोड़ दी थाने पर घंटो चली पंचायत के बाद भी पंचायत बे नतीजा रही दोनों को शादी तोड़नी पड़ी लवायन गाउन निवासी एक युवक की शादी खेता सराय थाना छेतर के एक गाउं में 20 जून को तै थी नियत्तिती को गाजे बाजे के साथ बारात खेता सराय थाना छेतर के गाउन निवासी दुलहन के घर पहुँची दूमधाम से विवा संपन कराया गया दूसरे दिन रवीवार की सुभा दुलहन विदा होकर दूले के घर पहुँची परिवार के महिलाएं पर्चन कर दुलहन को घर में ले जाने की तयारी कर रही थी कि इस दोरान दुलहन ने दूले को कई थपड़ जड़ दिये पहले तो लोगों ने सोचा कि दूलहन पर कोई भूच प्रेती बादा है इसलिए जाड़ फूक के लिए ओज़ा भी बुला लिया गया मगर बाद में दावा किया गया कि नई नवेली शादी के जोड़े में ससुराल पहुँचने वाली दूलहन पर इश्क का बूच था यानि दूलह पक्ष का आरोप है कि उसने खुद सुविकार किया है कि उसका एक अन्यय युवक से वर्षों से प्रेम पर संग चला आ रहा है वह उसी के साथ रहना चाहती है फिर वदूपक्ष के लोगों को बुलवा कर मामला थाने लाया गया गंटो चली पंचायत के बाद भी दूलहन राजी नहीं हुई बाद में वह दूलहन का जोड़ा उतार कर सादे लिवास में वापस अपने माई के लोट गई अगर दूले पक्ष का आरोप सही है तो दूलहन को ये फैसला साथ फेरों से पहले ही ले लेना चाहिए था प्रेमी के दादा का बच्चा जिसे वो बेटा समझ रहा था वो प्रेमी का चाचा निकला अगर वो वीडियो अपने भी तक नहीं देखी है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है आप इस वीडियो को भी देख सकते हैं और उस पर अपनी राय जरूर दें ब्योरो रिपोर्ट टाइम 24 न्यूज